हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari job news. तो कई इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जामिनेशन के लिए, उन सब पर एक एक करके चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं दोस्तों। और एक इन्फॉर्मेशन, जनवरी से लेकर दिसंबर तक का मैराथन वीडियो आ रहा है 24 दिसंबर को सुबह 10 बजे, देखिएगा जरूर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी दे दूंगा रिमाइंडर लगाने के लिए। ओके, तो शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन लेते हैं, महत्वपूर्ण है। किस इस्लामिक देश के राष्ट्राध्यक्ष, नाम है उनका शेख नवाफ अल अहमद अल सबा, उनके निधन पर भारत सरकार ने 17 दिसंबर को राष्ट्रीय शोक घोषित करके तिरंगा आधा झुका दिया। आंसर होगा इसका कुवैत। ठीक है, न्यूज़ देख रहे हैं आप द हिंदू का। ओके, तो कुवैत के राष्ट्राध्यक्ष को वहाँ अमीर कहा जाता है। तो यहाँ के अमीर वो थे नवाफ अल अहमद अल सबा, तो उनका निधन हो गया 16 दिसंबर को। 86 ईयर के थे, लंबे समय से वो बीमार चल रहे थे। और कुवैत ने तो वैसे 40 दिनों के शोक की घोषणा की है। भारत सरकार ने निधन के अगले ही दिन यानी 17 दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय शोक घोषित कर दिया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की सरकार ने। और इस दौरान उन सभी इमारतों पर राष्ट्रीय ध्वज जो है ना वो आधा झुका रहा, जहां पर इसको नियमित रूप से फहराया जाता है, यानी सरकारी जो प्रतिष्ठान है, ऑफिसेज हैं, बिल्डिंग है वहाँ पर। और इस दौरान कोई भी आधिकारिक मनोरंजन नहीं किया गया था। और इनका जो निधन हुआ है उस पर भारत ने कितनी गहरी संवेदना व्यक्त की है वो आप देख सकते हैं इस न्यूज़ के ज़रिए। शोक व्यक्त करने के लिए भारतीय प्रधानमंत्री के विशेष दूत के रूप में पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी कुवैत की यात्रा पर गए हैं। उन्होंने नए अमीर, जो नए अमीर बने हैं शेख मशाल अल अहमद अल जबर अल सबा, तो उनको राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की जो व्यक्तिगत संवेदना पत्र है, लेटर है, वो सौंपा है वहाँ पर। ठीक है, तो कुवैत क्यों इतना इंपॉर्टेंट है कि भारत ने राष्ट्रीय शोक घोषित कर दिया और एक दूत भी भेजा गया, यहाँ तिरंगा झुका दिया गया, क्यों आखिर, उसके बारे में समझते हैं। तो मैप के जरिए देख लेते हैं। ये रहा प्यारा भारत अपना, और ये मिडिल ईस्ट है या फिर कहें पश्चिम एशिया है, वेस्ट एशिया, और यहाँ पर है ये कुवैत। ये वाला जो हिस्सा है यहाँ वो देख रहे हैं आप कुवैत। ठीक है, आ, इसकी राजधानी है कुवैत सिटी, मुद्रा है कुवैती दिनार, आबादी यहाँ की लगभग 42 लाख है मात्र। पड़ोसी देश इसके इधर इराक है, इधर सऊदी अरेबिया है। ठीक है, और समुद्र से सीमा लगती है यहाँ पर ईरान के। सवाल हो कि कौन सा समुद्र है यहाँ पर, तो ये है पर्सियन गल्फ यानी फारस की खाड़ी।
तो भारत और कुवैत के बीच में कैसे संबंध है? देखिए, भारत और कुवैत के बीच में बहुत ही मित्रतापूर्ण द्विपक्षीय राजनयिक संबंध है। दोनों देशों के बीच में ऐतिहासिक व्यापार संबंध है, सांस्कृतिक कुछ समानताएं भी हैं और कुवैत में बड़ी भारतीय आबादी रहती है वहाँ पर काम करने वाले। भारत कुवैत के सबसे बड़े व्यापारिक साझेदार साझेदारों में से एक है। भारत अपनी ज़रूरत का 10 से 12% तेल कुवैत से आयात करता है। इंपॉर्टेंट बात यह है, इसी वजह से भारत इतना ज़्यादा संवेदना व्यक्त कर रहा है। भारत जो है वो कुवैत को भी एक्सपोर्ट करता है कुछ चीज़ें, जैसे अनाज, कार्बनिक रसायन, विद्युत मशीनरी, उपकरण, वाहन, कार्बनिक रसायन, विमान के हिस्से, कुछ प्लास्टिक, लोहा, इस्पात, ये सब निर्यात करता है। ठीक है, और ये दुनिया का एक काफ़ी बड़ा यहाँ पर ते, तेल का रिजर्व है। तो इसलिए भारत के लिए इम्पॉर्टेंट है, जहाँ से हम 10 से 12% ऑयल लेते हैं वो देश तो इम्पॉर्टेंट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। कुवैत के नए आमिर का नाम बताएं। नए आमिर यानी राष्ट्राध्यक्ष, राजा जो होता है ना वहाँ का किंग मान लीजिए, उसको आमिर कहते हैं। आंसर होगा मिशाल अल अहमद अल सबा। वैसे इनके आगे शेख भी लगा सकते हैं, शेख मिशाल अल अहमद अल सबा। ठीक है, तो नए आमिर बन गए हैं। इससे पहले वो कुवैत के क्राउन प्रिंस के पद पर तैनात थे और हालांकि कुछ वक्त पहले से ही ये ज़्यादातर जिम्मेदारियां आमिर की निभा रहे थे, क्योंकि जो पुराने शेख थे यानी पुराने आमिर थे जिनका निधन हो गया, तो वो जब बीमार हुए तो काफ़ी कुछ जिम्मेदारियां उस वक्त ही इनको दे दी थी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं और एक और मिडिल ईस्ट या फिर कहें पश्चिम एशिया देश के बारे में जिक्र करते हैं। तो क्वेश्चन होगा, ओमान के सुल्तान का नाम बताएं जिन्होंने दिसंबर 2023 में भारत की राजकीय यात्रा की है। आंसर होगा इसका हैथम बिन तारिक। क्या नाम है? हैथम बिन तारिक। तो वो 2020 में ओमान के सुल्तान बने थे और उसके बाद से भारत में पहली उनकी राजकीय यात्रा है। तो 16 दिसंबर को वो इंडिया की राजकीय यात्रा पर है और पिछले 26 वर्षों में पहली बार किसी ओमानी शासक ने ये राजकीय यात्रा की है भारत की। इससे पहले भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी वहाँ गए थे। फरवरी 2018 में उन्होंने वहाँ का दौरा किया था और न्यूज़ भी देख रहे हैं कि किस तरीके से गल्फ में हमारा जो कनेक्शन है वो और बेहतर हो रहा है। ठीक है, तो ये फोटोग्राफ रहा और इस दौरान कई सारे एग्रीमेंट भी साइन हुए हैं, उसके बारे में मैं आगे बताऊंगा अगले क्वेश्चन में। लेकिन अब हम लोग बात कर लेते हैं ओमान के बारे में। ठीक है, तो ये रहा प्यारा भारत मैप में। और अब चलते हैं मिडिल ईस्ट या फिर कहें पश्चिम एशिया की ओर। तो ये पूरा पश्चिम एशिया है, या इसको यूरोपीय और अमेरिकी लोग मिडिल ईस्ट कहते हैं। उसी में यहाँ पर ये वाला जो देख रहे हैं रेड कलर में, ये है ओमान। ओके, इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है मस्कट, ये वाला। और सुल्तान है यहाँ के जो इंडिया के यात्रा पर आए, हैथम बिन तारिक। मुद्रा है यहाँ की ओमानी रियाल। आबादी लगभग 45 लाख ही है। और इसके पड़ोसी देश की बात करेंगे तो इस तरफ है यूएई। यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं आप, ये यूएई है। इधर सऊदी अरेबिया है और इधर है यमन। ये वाला जो हिस्सा है यहाँ से इतना, ये यमन है, ठीक है। अगर हम कहेंगे समुद्र, तो एक तो समुद्र है ये अदन की खाड़ी इस तरफ, लेकिन ये यहाँ तक तो आ, ये आता है अरब सागर। लेकिन ये जो इम्पोर्टेंट इलाका ये है कि अदन की खाड़ी के पास में इसका बहुत सारा जो बंदरगाह है वो है, ठीक है। इधर अरब सागर है और इस तरफ गल्फ ऑफ ओमान है, ठीक है। यहाँ पर गल्फ ऑफ ओमान है और यहाँ भी कुछ जो क्षेत्र है वो ओमान का ही है। तो ये मैप के ज़रिए आप इस चीज़ को समझ रहे हैं, ठीक है। भारत के लिए ओमान का महत्व कैसा है और संबंध कैसे हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, ओमान का स्थान जो है भारत के लिए बहुत ही रणनीतिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण है, स्ट्रैटेजिक रूप से। ओमान के जो प्रमुख बंदरगाह हैं तट पर, वो फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी पर हैं। यहाँ पर भी बंदरगाह है कुछ, एक बंदरगाह यहाँ पर भी है, एक इस तरफ भी बंदरगाह है, ठीक है। और ये तो ये सब बंदरगाह जो है और ये देश जो है ना, वो भारत को सऊदी अरब, यूएई इन सब के साथ कनेक्ट करने में बहुत मदद करता है, ओके। और भारत के प्रमुख रणनीतिक साझेदार की एक तिकड़ी के रूप में पूरा करता है कि ये ओमान, यूएई और सऊदी अरेबिया, इन तीनों के साथ भारत का दोस्ताना है। तो ये यहाँ से ये जो तीनों के साथ भारत के संबंध हैं वो और यहाँ तीनों एक साथ हैं और इस वजह से इम्पॉर्टेंट भी है। दोनों के बीच में जो अगर हम कहेंगे संबंध कैसे हैं, देखिए ओमान के शासक का जो परिवार है वो हमेशा भारत के साथ गहरा संबंध उसका रहा है। सुल्तान काबूस का भारत के प्रति मित्रवत रहा है, दोस्ताना व्यवहार रहा है। सुल्तान ने भारतीय कंपनी और पेशेवरों को भारत से आपूर्ति के अलावा बहुत सारी परियोजनाएं वहाँ पर शुरू करने के लिए आमंत्रित आमंत्रित भी किया हुआ है। लोगों से, लोगों के स्तर पर भी भारत और ओमान के बीच में घनिष्ठ संबंध है। करीब साढ़े सात लाख लोग भारतीय वो वहाँ पर रहते हैं ओमान में, और इन लोगों ने वहाँ यानी ओमान और भारत के बीच में संबंध को बेहतर करने में योगदान दिया है। ओमान में जो बहुत सारे डेवलपमेंट के काम चल रहे हैं उनमें भारतीयों का जो योगदान है वो काफ़ी बड़ा है।
और इसी साल की शुरुआत में जब जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के लिए अतिथि राष्ट्र के रूप में जो लिस्ट बनाई गई थी उसमें ओमान भी था। ओके, और हाल फिलहाल में जो जी ट्वेंटी की समिट हुई थी उसमें इनके प्रतिनिधि भी यहाँ पर आए थे। ओके, भारत और ओमान के बीच में सैन्य संबंध भी है। देखिए 2012-13 में एक भारतीय नौसैनिक जहाज जहाज जो है ना वो समुद्री डकैती विरोधी अभियान के लिए ओमान की खाड़ी में ड्यूटी पर बना हुआ है। ओमान ने भारतीय सैन्य विमानों को भी उड़ान भरने की अनुमति दी हुई है और हाल के वर्षों में दोनों देशों के बीच में हिंद महासागर क्षेत्र में समुद्री सुरक्षा सुनिश्चित करने पर भी सहयोग हुआ है। ओमान का एक ड्यूकम बंदरगाह है, पोर्ट है, इस जगह पर है ड्यूकम पोर्ट, यहाँ पर है, ये वाला ड्यूकम पोर्ट है। और वो भारतीय जो नौसैनिक जहाज हैं वहाँ पर भारतीय जहाज़ों को बेसिंग सुविधाएं मिलती है, ऑपरेशन टर्न राउंड और बहुत सारी रसद की सुविधाएं प्राप्त होती हैं यहाँ से। ठीक है, तो हिंद महासागर में यहाँ खासतौर पे ये अरब सागर में और इधर गल्फ ऑफ ओमान और इधर अदन की जो खाड़ी है ये वाला हिस्सा, वहाँ पर जो समुद्री लुटेरे हैं उन सब से अपने जहाज़ों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक बेस भी ज़रूरत है। तो यहाँ पर हमें बहुत सारे सपोर्ट मिल जाता है। भारत का बेस तो नहीं है लेकिन ये सपोर्ट करता है बेस के तौर पर ही। दोनों देशों के बीच में व्यापार और वाणिज्यिक यानी ट्रेड और कमर्शियल जो एक्टिविटी है वो क्या है, किस तरह की है, तो देखिए आपको बताऊं कि 2022-23 में द्विपक्षीय यानी बायलैटरल जो ट्रेड है वो 12.38 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया था। ओमान में 6000 से अधिक भारत ओमान संयुक्त उद्यम है, यानी बहुत सारे इंडस्ट्री वहाँ लगे हुए हैं जो भारत और भारतीय उद्यमी और वहाँ के उद्यमी या वहाँ के सरकार के संयुक्त तौर पर वो बना हुआ है और उसका अनुमानित निवेश 7.5 बिलियन डॉलर से अधिक का है। 2022 के लिए ओमान के कच्चे तेल निर्यात के लिए चीन के बाद भारत दूसरा सबसे बड़ा बाजार था, यानी ओमान जो तेल बेच रहा है भारत को वो चीन के बाद भारत है उसके लिए सबसे बड़ा बाजार। अक्टूबर 2022 में भारत और ओमान के बीच में ओमान में रुपए डेबिट कार्ड को वहाँ पर लॉन्च किया गया था और दुनिया में डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने में जो भारत की पहल है वो एक प्रमुख कदम यहाँ पर भी रखा गया था। यहाँ रुपए कार्ड जो है वो एक्टिव है, चल रहा है। यहाँ तक कि आपको बताऊं कि भारत और ओमान के बीच में गैस पाइपलाइन की भी परियोजना है। पश्चिम एशिया में जो एक प्रोजेक्ट यानी मिडिल ईस्ट में जो एक प्रोजेक्ट है यूरोप से जोड़ने के लिए भारत को, कि भारत मध्य पूर्व यूरोप कनेक्टिविटी कॉरिडोर यानी I M E E C, जो बुनियादी ढांचा जो प्रोजेक्ट है उसमें यही है कि जो मुंबई से यहाँ पर और फिर यहाँ से इस जगह ये हाइफा पोर्ट पर, यहाँ पर जो ये इजराइल है वहाँ से फिर इधर यूरोप की ओर ये ट्रेड रूट बनेगा, जिसके बारे में मैंने पहले बताया था। तो उसको कनेक्टिविटी में भी ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और यहाँ तक कि जो गैस की पाइपलाइन यहाँ से और यहाँ तक जो है ना करीब 1400 किलोमीटर का पानी के, गहरे पानी के नीचे, समुद्र के नीचे वहाँ एक पाइपलाइन बनाने की योजना है। और उसको लेकर भी जो ये जो कनेक्टिविटी है ना उसको भी यहाँ इससे मर्ज करने की भी बात हो रही है। तो इसलिए ओमान हमारे लिए, हमारे भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एक देश है, दोस्त देश है। और इस वजह से भारत ने इनवाइट किया था और राजकीय यात्रा पर वहाँ के जो सुल्तान हैं कबूस बिन सईद, वो भारत की यात्रा पर आए 16 दिसंबर को। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अब एमओयू के बारे में बात करेंगे। उससे पहले आपको बताऊं कि जो भी मैं बोल रहा हूं उसका पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, वहां पर लिंक मिल जाएगा आपको। और हाँ, अगर आप तमाम एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो current affairs बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और वो तैयारी आपको हो सकती है इस मेंबरशिप प्लान के ज़रिए। इसके ज़रिए आपको अगले एक साल तक यानी नेक्स्ट 365 दिनों तक आपको पीडीएफ मिलता है current affairs का, वीकली, monthly, quarterly, yearly. वो भी कई तरीके के one liner, MCQ, MCQ notes होता है और साथ में current affairs का mock test भी आयोजित किया जाता है डेली, वीकली, monthly. और पिछले भी आपको mock test और पीडीएफ मिल जाएंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। साथ में इतने तरह के एग्जामिनेशन के test series भी अवेलेबल हैं। तो देखिएगा ज़रूर, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, मेंबरशिप प्लान कैसे लेना है उसका वीडियो का भी लिंक है और ये हेल्पलाइन नंबर भी है, आप देख रहे हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। और दोस्तों पसंद आ रहा हो लाइक बटन दबा देना और शेयर कर दीजिए दोस्तों को, ठीक है। तो क्वेश्चन होगा अगला, ओमान के सुल्तान कबूस बिन सईद की भारत यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच में कितने एमओयू साइन हुए, समझौता ज्ञापन कितने जिस पर साइन किए गए? आंसर का पाँच, ठीक है, पाँच हैं। और ये न्यूज़ देख रहे हैं आप कि दोनों देशों के बीच में समझौते हुए हैं। और एक जो कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट की जो बात है उसकी टॉक चल रही है, बातचीत पिछले कई महीनों से चल रही है, तो वो भी लगभग लगभग मतलब अंतिम स्टेज तक पहुंच चुका है, ठीक है। तो दोनों देशों के बीच में एक तो ये बात तो हुई है, साथ में पांच एग्रीमेंट साइन किए गए हैं। इसके अलावा एक और वो एग्रीमेंट नहीं है, बातचीत हुई है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को लेकर ओमान में, ठीक है। तो पांच जो समझौते हैं उस बारे में भी जान लें। और हाँ, उन्होंने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी मुलाकात की। तो ये पांचों जो है ना वो एग्रीमेंट साइन किए गए हैं, यानी समझौता ज्ञापन MOU, memorandum of understanding sign किया गया दोनों देशों के बीच में।
क्या क्या है? तो पहला है संस्कृति के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन, दूसरा है सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन, तीसरा है मनी लॉन्ड्रिंग और संबंधित यानी आर्थिक अपराध है और आतंकवाद है उससे रिलेटेड जो फाइनेंस से रिलेटेड खुफिया जानकारी आदान प्रदान करना। चौथा पॉइंट है कि आधिकारिक कर्मचारियों के साथ आने वाले जो व्यक्ति हैं उनके लाभकारी रोजगार के संबंध में समझौता है। पांचवा पॉइंट ये है कि भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद यानी आईसीसीआर और ढोफर यूनिवर्सिटी ओमान, उन दोनों के बीच में भारतीय अध्ययन हिंदी भाषा को लेकर एक समझौता ज्ञापन पर सिग्नेचर किया गया है। तो मुझे लगता है मिडिल ईस्ट के दो देशों के बारे में आपने पूरी तरह से समझ लिया, कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। एक तो कुवैत और दूसरा है ओमान, ठीक है। और आपके एग्जामिनेशन के लिए जो इंटरनेशनल रिलेशन का जो टॉपिक है ना, वो काफ़ी कुछ यहाँ पर आपने देखा कवर हो रहा है। चलिए अब अगले टॉपिक पे चलते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। और जिन लोगों ने दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे अपील है ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल पाएगा हमारे वीडियोस का। क्वेश्चन होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में स्थित दुनिया के सबसे बड़े ऑफिस कॉम्प्लेक्स, उसका नाम क्या है, सूरत डायमंड बोर्स, उसका उद्घाटन किया है? आंसर होगा सूरत में। सूरत में खजोद गांव, क्या है, खजोद गांव में, ठीक है। तो ये फोटोग्राफ देख रहे हैं आप, 17 दिसंबर को इसका उद्घाटन किया गया है सूरत में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। और ये कच्चे और पॉलिश किए गए हीरो के साथ साथ जो आभूषण का एक व्यापार केंद्र होगा, ग्लोबल केंद्र कह सकते हैं इसको, ठीक है। 92% दुनिया का जो नेचुरल डायमंड है उसकी मैन्युफैक्चरिंग, डिज़ाइनिंग और बहुत सारी चीज़ों का काम होता है। डायमंड तो आता है दूसरे देशों से और वो यहाँ पर उसकी मैन्युफैक्चरिंग, डिज़ाइनिंग वगैरह वो सब की जाती है, कटिंग की जाती है, उसको खूबसूरत रूप दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनी है, दुनिया की सबसे, दुनिया का सबसे बड़ा ये ऑफिस स्पेस है। और सूरत का जो हीरा उद्योग है लगभग लगभग 8 लाख लोगों को रोजगार दे रहा है और नए बाजार आने से करीब माना जा रहा है कि 1.5 लाख और लोगों को नौकरियां मिलेंगी और कुछ शिफ्ट भी होंगे यहाँ पर। और इस बिल्डिंग को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का भी खिताब मिला है, ठीक है। अगस्त 2023 में ही इसको मिल गया था गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का खिताब इस बिल्डिंग को, ठीक है। तो ये दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस स्पेस है। इससे पहले ये जो रिकॉर्ड था गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, वो अमेरिकी रक्षा मुख्यालय पेंटागन के नाम पर था। पेंटागन का जो क्षेत्रफल है वो 65 लाख वर्ग फीट का है और एसडीबी का आप देख रहे हैं 67 लाख वर्ग फीट का है, ठीक है। तो इतना बड़े क्षेत्रफल वाला है दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस कॉम्प्लेक्स, ओके। तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। गुजरात में यह स्थापित किया गया है। ऑफिस के अलावा बहुत कुछ है यहाँ पर, ओके।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। सूरत हवाई अड्डे पर नए टर्मिनल का उद्घाटन, नए टर्मिनल भवन का उद्घाटन किसने किया? आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। 17 दिसंबर को नए टर्मिनल भवन का उद्घाटन किया उन्होंने, ठीक है। और इसके दो दिन पहले ही यानी 15 दिसंबर को इसे इंटरनेशनल एयरपोर्ट का भी दर्जा मिला है, और जिसकी डिमांड पिछले तीन साल से हो रही थी। तो अंतर्राष्ट्रीय विमान भी अब यहाँ पर उतरेंगे और उड़ान भरेंगे, ठीक है। शुरू हो गई उड़ान, अंतर्राष्ट्रीय उड़ान भरना। ओके, गुजरात की बात कर लें तो दो क्वेश्चन हो गए गुजरात से। तो गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। गवर्नर है आचार्य देवव्रत और राजधानी है गांधीनगर। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत का कौन सा पड़ोसी देश दिसंबर 2023 में दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है? आंसर होगा म्यांमार, ठीक है। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं, रॉयटर्स जो दुनिया का काफ़ी माना जाने वाला न्यूज़ एजेंसी है उसने भी ये दिया है और हिंदी आ, मतलब भारत के, हिंदुस्तान के अखबारों में भी इसको प्रकाशित किया गया है अलग अलग, ठीक है। तो 12 दिसंबर को United Nations Office on Drug and Crime यानी यूएनओडीसी ने यह बताया है कि पिछले साल अप्रैल में क्या हुआ कि तालिबान में अफीम के उत्पादन पर प्रतिबंध लगा दिया गया, मतलब तालिबान के द्वारा ही अफगानिस्तान में, ठीक है। तो उसके बाद से वहाँ पर उत्पादन में काफ़ी कमी आई है और उसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि अभी म्यांमार जो है ना वो नंबर वन हो गया है, ठीक है। तो देखिए इससे पहले कौन था, ये जो अफगानिस्तान है यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं आप, ये पहले नंबर वन था अफीम उत्पादन में, लेकिन अब कौन हो गया, अब हो गया है ये म्यांमार, यहाँ पर पड़ोसी जो है हमारा वो देख रहे हैं आप, ठीक है, अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक। म्यांमार की बात कर लें, इसकी राजधानी क्या है? नेपिडो। अंतरिम राष्ट्रपति क्या है, कौन है? मिंट स्वे। और सेनाध्यक्ष और प्रधानमंत्री कौन है? मिन आंग ह्लाइंग, ठीक है। तो वहां पर सैन्य शासन है मूल रूप से। पड़ोसी देश की बात करेंगे इसके, तो इधर है भारत अपना प्यारा और यहाँ है बांग्लादेश, ठीक है। इस तरफ चाइना हो गया, ये लाओस हो गया और इधर है थाईलैंड। समुद्र की बात करेंगे तो इधर है बंगाल की खाड़ी और ये कौन सा है, ये है अंडमान सागर, अंडमान सी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अगला, किस मामले पर सरकार से जवाब मांग रहे हैं चौदह विपक्षी दलों के सांसदों को संसद से सस्पेंड कर दिया गया, कुछ को लोकसभा से और एक को राज्यसभा से।
आंसर होगा संसद सुरक्षा चूक। ये सभी जो सांसद हैं वो गृह मंत्री अमित शाह से बयान की मांग कर रहे थे। तो शीतकालीन सत्र चल रहा है अभी और इस दौरान 14 दिसंबर को 14 सांसद सस्पेंड कर दिए गए। इनमें लोकसभा का एक सांसद है और राज्यसभा का एक सांसद है। ओके, तो ये एक डेवलपमेंट देखने को मिला है। अलग अलग पार्टी के अलग अलग हैं लोग, जैसे कांग्रेस के 9 हैं, सीपीआई के 2 हैं, डीएमके के 1, सीपीआई के 1, टीएमसी का एक है। और ये सब लिस्ट देख रहे हैं। क्यों हुआ है आपको पता होगा, मैंने पहले बताया है आपको कि संसद पर वहाँ की जो सुरक्षा है उसमें सेंध लगाकर दो युवक अंदर घुस गए थे और लोकसभा में जो है ना वो वहाँ पूरा धुआं धुआं कर दिया था। ठीक है, ये स्थिति आ गई थी। तो इसी को लेकर जो विपक्षी दल के जो सांसद हैं वो डिमांड कर रहे थे कि बयान जारी किया जाए और उसके बाद जो वहाँ बहस वगैरह हुई है उसके बाद सस्पेंड कर दिया गया। ठीक है, हालांकि जो लोकसभा के अध्यक्ष और राज्यसभा के चेयरमैन, तो उन सब का ये कहना है कि ये जो अनुशासन है वो वहाँ भंग हो रही थी, इसलिए सस्पेंड किया गया। लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला। राज्यसभा के सभापति कौन है? जगदीप धनखड़। ठीक है, ऊपरी सदन है राज्यसभा और निचला सदन है लोकसभा। अगला क्वेश्चन, गोवा का मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 19 दिसंबर को। ठीक है, गोवा मुक्ति दिवस देखिए वर्ष 1961 को, नहीं यानी 1961 में पुर्तगाली शासन से गोवा जो है ना मुक्त हुआ था। 18 दिसंबर 1961 को ऑपरेशन विजय के अंतर्गत मुक्त कराने के लिए भारत ने सैन्य अभियान चलाया था और तीनों सेना जो है ना, नौसेना, वायुसेना, थल सेना, इसके अलावा वहाँ की जनता, उन सब ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। और इस ऑपरेशन के बाद 19 दिसंबर को गोवा जो है ना वो पुर्तगालों के शासन से आज़ाद हुआ था और भारत का पूर्ण हिस्सा बना था। ठीक है, तो इसलिए 19 दिसंबर को ये मनाया जाता है गोवा का ये डे। और मैप में यहाँ पर देखेंगे हम गोवा है। इसके पड़ोसी राज्यों की बात करेंगे अगर, तो ये तो रहा महाराष्ट्र और ये रहा कर्नाटका। राजधानी गोवा की पणजी, गवर्नर है पीएस श्रीधरन पिल्ले और मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 18 दिसंबर को मनाया जाता है। देश में अल्पसंख्यक समुदायों के जो नागरिक हैं उनके अधिकारों की रक्षा करना, उनके बारे में जागरूकता पैदा करना, इसके लिए ये दिवस सरकार के द्वारा आयोजित किया जाता है। ठीक है, अगर बात हो कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, उसके अध्यक्ष इस वक्त कौन है, तो उनका नाम है इकबाल सिंह लालपुरा।
तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट current affairs. कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, और पसंद आए तो लाइक कर दीजिए अगर आपने अब तक नहीं किया है तो। ओके, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर करें, और बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल सकेगा। अब कल मिलेंगे ताज़ा तरीन कंटेंट के साथ। Okay, bye.